गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं निशा और मेरी पाठशाला में आप सबका स्वागत है। बच्चों, आज हम Gunjanhindipathmala5 का lesson9 सुमन एक उपवन के पढ़ेंगे। सुमन एक उपवन के कविता के कवि hindi साहित्य के प्रसिद्ध साहित्यकार श्री द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी हैं। बच्चों, सबसे पहले हम यह समझते हैं कि कविता में कवि हमें क्या कहना चाहते हैं, वे हमें क्या संदेश देना चाहते हैं। कवि ने बहुत ही सरल शब्दों में फूलों के माध्यम से हमें एकता, देशभक्ति और समानता का संदेश दिया है। जिस प्रकार प्रकृति विभिन्न फूलों फलों में कोई भेद नहीं करती, उसी तरह मनुष्यों को भी जाति, धर्म, रंग रूप, अमीरी गरीबी का भेद ना करके मिलजुल कर रहना चाहिए। चलिए अब कविता पढ़ते हैं। कविता समझाने के साथ साथ मैं कठिन शब्दों के अर्थ भी बताती जाऊंगी। हम सब सुमन एक उपवन के। सुमन का अर्थ है फूल, फ्लावर, और उपवन का अर्थ है बगीचा, गार्डन। यहाँ पर कवि ने सुमन हम मनुष्यों को और उपवन संसार को कहा है। तो कवि कहते हैं हम सभी मनुष्य एक ही बाग में खिले फूलों के समान हैं, अर्थात हम सब भारतवासी एक समान हैं, एक ही ईश्वर की संतान हैं। एक हमारी धरती सबकी, जिसकी मिट्टी में जन्मे हम। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि समानता की भावना को बढ़ावा देते हुए कहते हैं कि हम सब एक ही धरती पर रहते हैं और इसी धरती की मिट्टी में हमारा जन्म हुआ है। मिली एक ही धूप हमें है, सींचे गए एक जल से हम। हम सबको एक जैसी धूप मिली है, मतलब सूरज सबके ऊपर एक समान आता है, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करता, वो सबको एक सी धूप देता है। और हम सब ने एक जैसा ही जल पिया है। जल मतलब पानी, एक जैसा ही पानी पिया है। बरसात का पानी हो या बहती नदियाँ, सभी को एक समान जल प्राप्त होता है। पले हुए हैं झूल झूल कर, पलनों में हम एक पवन के। पवन का अर्थ है हवा, विंड, और पलनों मतलब झूलों। तो कवि कहते हैं कि हम सभी एक ही हवा के झूलों में झूल झूल कर बड़े हुए हैं, अर्थात हवा भी हम सबको एक जैसी मिली है।
तो कवि के कहने का तात्पर्य यह है कि ये धरती हम सबकी है, जिस पर हमने जन्म लिया है। इस पर रहते हुए हमें धूप, पानी, हवा सब एक सा ही मिल रहा है। तो जब प्रकृति, नेचर ने कोई भेदभाव नहीं किया, सबको एक सा देखा, तो हमें भी आपस में भेदभाव नहीं करना चाहिए। हम सब भारतीय हैं, हम सब एक हैं और यही हमारी पहचान है। सूरज एक हमारा, जिसकी किरणें उर की कली खिलाती। किरणें का अर्थ है सनरेज और उर का अर्थ है हृदय, दिल। प्रस्तुत पदांश में कवि कहते हैं कि हम सबका सूरज एक है। जिस प्रकार सूरज की किरणें पाकर एक कली खिल जाती है, यानी कली से फूल बन जाती है, उसी तरह सूरज की किरणें हमारे मन को प्रसन्नता से भर देती हैं। उर की कली खिलना एक मुहावरा है जिसका अर्थ है बहुत खुश होना। तो सूरज की किरणें पाकर हमारा मन बहुत खुश हो जाता है। एक हमारा चांद, चांदनी जिसकी हम सबको नहलाती। सूरज की तरह चंद्रमा, मून भी एक है जो हम सबको समान रूप से अपनी चांदनी से शीतलता प्रदान करता है। आ, मतलब ऐसा नहीं है कि किसी के ऊपर चांद की रोशनी कम पड़ रही है और किसी के ऊपर ज़्यादा पड़ रही है, अर्थात हम सब एक जैसे ही चांद की चांदनी का आनंद लेते हैं। मिले एक से स्वर हमको हैं, भ्रमरों के मीठे गुंजन के। भ्रमरों कहा गया है भंवरों, बम्बलबी को, और स्वर का अर्थ है आवाज़। बच्चों, आप लोगों ने कभी किसी गार्डन में फूलों के ऊपर भंवरों को मंडराते हुए देखा होगा। भंवरे फूलों के ऊपर मंडराते हैं और उनकी मीठी आवाज़ पूरे बगीचे में गूंजती है, जिससे वहाँ का वातावरण बहुत ही सुंदर हो जाता है। तो भंवरों की मीठी आवाज़ जैसी ही हम सबको भी भगवान ने एक जैसी आवाज़ें दी हैं। अतः हमें भी भंवरों की तरह सबके साथ मीठा बोलना चाहिए, कभी किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए। तो यहाँ कवि यह कहते हैं कि जब सूरज, चांद, भंवरे हर एक के साथ एक सा व्यवहार करते हैं, उसी प्रकार हम मनुष्यों को भी आपस में भेद ना करके सबके साथ एक सा व्यवहार करना चाहिए और हमें मिलजुल कर रहना चाहिए। हम सब सुमन एक उपवन के। हम सभी मनुष्य एक ही बाग में खिले फूलों के समान हैं, अर्थात हम सब भारत के निवासी हैं।
रंग रंग के रूप हमारे, अलग अलग है क्यारी क्यारी। क्यारी कहते हैं उस जगह को जो मेड़ों से बनाते हैं और जिसमें पौधे लगाए जाते हैं। कवि कहते हैं कि एक ही बाग में तरह तरह के रंग रूप के फूल होते हैं और वो अलग अलग क्यारियों में लगे होते हैं। अलग अलग क्यारियों में लगे होने के बावजूद भी वो हैं तो एक ही बाग के फूल। उसी प्रकार से हमारा भारत देश, जहाँ अलग अलग जाति, धर्म और भाषा वाले लोग रहते हैं, पर वे सब भारतवासी कहलाते हैं और एक साथ रहते हैं। लेकिन हम सबसे ही मिलकर है उपवन की शोभा सारी। शोभा का अर्थ है सुंदरता। तो जब ये रंग बिरंगे छोटे बड़े सभी फूल एक साथ मिल जाते हैं तो बाग की सुंदरता बढ़ जाती है, बाग बहुत ही खूबसूरत लगता है। उसी प्रकार अलग अलग जाति, राज्य, त्योहार, संस्कृति के होते हुए भी हम सब मिलकर भारत रूपी बाग की शोभा बढ़ाते हैं और यही हमारे देश की विशेषता है। यहाँ पर कवि अनेकता में एकता, यूनिटी इन डाइवर्सिटी की बात कर रहे हैं कि भारत अनेकता में एकता का सबसे अच्छा उदाहरण है। एक हमारा माली, हम सब रहते नीचे एक गगन के। जिस प्रकार एक बगीचे की देखभाल करने वाला माली, माली मतलब गार्डनर, भी एक होता है। ऐसा नहीं है कि छोटे पौधों को कोई और देखता है और बड़े पेड़ों को कोई और। एक ही माली पूरे बगीचे की देखभाल करता है। उसी प्रकार हमारा माली भी एक है और वो है ईश्वर। हम सब एक ही आकाश के नीचे मिलकर रहते हैं और ईश्वर रूपी माली हमारी देखभाल करता है और ईश्वर ही हमें सुख दुख में जीना सिखाता है। हम सब सुमन एक उपवन के। हम सभी मनुष्य एक ही बाग में खिले फूलों के समान हैं। कांटों में खिलकर हम सबने हंस हंस कर है जीना सीखा। बच्चों, आपने देखा होगा कई फूल जैसे गुलाब, जिसमें बहुत कांटे लगे होते हैं, फिर भी वह कितनी अच्छी तरह खिलते हैं और बहुत सुंदर लगते हैं। तो कवि कहते हैं, जिस प्रकार फूलों ने कांटों के बीच रहकर हंसकर जीना सीख लिया है, उसी प्रकार हम मनुष्यों ने भी मुसीबतों और कठिनाइयों का सामना करना सीखा है। अब हमें अपने रास्ते में आने वाली मुसीबतों की कोई परवाह नहीं है।
एक सूत्र में बंधकर हमने हार गले का बनना सीखा। जिस प्रकार बहुत सारे फूलों को एक धागे में पिरोकर माला बनाई जाती है और वो माला किसी के गले की शोभा बनती है, उसी तरह हम मनुष्य भी एकता के बंधन में बंधे हुए हैं और हमने एक हार बनकर भारत माता की शोभा बढ़ाई है। अर्थात एक माला की तरह हम मिलजुल कर रहते हैं और हमेशा एक दूसरे का साथ देते हैं। सबके लिए सुगंध हमारी, हम श्रृंगार धनी निर्धन के। सुगंध का अर्थ है खुशबू, फ्रेगरेंस, और श्रृंगार का अर्थ है सजावट। धनी मतलब अमीर और निर्धन का अर्थ है गरीब। अंत में कवि कहते हैं कि फूलों की खुशबू सबके लिए एक जैसी होती है, अर्थात सब समान रूप से फूलों की खुशबू का आनंद लेते हैं। अमीर हो या गरीब, फूल सभी की शोभा है, वे कभी किसी के साथ भेदभाव नहीं करते। तो कवि कहते हैं कि फूलों की तरह हमें भी एक साथ मिलजुल कर आपस में कोई भेदभाव ना करके एक दूसरे का साथ देकर अपने देश के सम्मान को बनाए रखना है। हम सब सुमन एक उपवन के, हम सभी मनुष्य एक ही बाग में खिले फूलों के समान हैं। तो बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ यह कविता आपको समझ में आ गई होगी। इस कविता से हमें क्या सीख मिलती है? इस कविता से हमें यह सीख मिलती है कि चाहे हमारे रंग, रूप, धर्म, भाषा अलग-अलग हैं, हैं तो हम एक ही भारत माता की संतान। जब हमारी प्रकृति बिना किसी स्वार्थ के हमें इतना कुछ देती है, तो उसी तरह हमें भी निस्वार्थ भाव से एक दूसरे के साथ मिलकर किसी भी प्रकार का भेदभाव ना करके अपने देश का नाम ऊंचा करना चाहिए और देश की उन्नति में अपना योगदान देना चाहिए। अब जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि यह वीडियो आपको कैसा लगा और साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आप सब खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए। अब हम एक नए वीडियो के साथ शीघ्र ही मिलेंगे। तब तक के लिए बाय एंड thank you.